इन प्यारे बच्चों, welcome to bharatvarsh classes. कैसे हो बच्चा? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज हम लोग करेंगे J C R T Hindi bhashamanjri में अध्याय पंद्रह के प्रश्न उत्तर। अध्याय पंद्रह का नाम है गुरु शिष्य। इस पाठ में आपको काशी हिंद काशी विश्वविद्यालय के बारे में पढ़ने को मिलेगा। पहले तो आप सभी ये बता दो कि कितने बच्चे काशी विश्वविद्यालय घूम कर आए हैं। आप लोग को मौका मिले तो उस विद्यालय में अवश्य घूमो बच्चों। शिक्षा के केंद्र कहा जाता है शिक्षा नगरी बी एच यू को। बहुत ही वातावरण जो वहाँ का है बहुत ही स्वच्छ, बहुत ही वहाँ पर निर्मल है, बहुत ही आपको अच्छा लगेगा वहाँ पे घूम के देखोगे तो। पहला है कि पाठ में विद्यार्थी की जो वेशभूषा है उससे उस विद्यार्थी के बारे में क्या परिलक्षित होता है। तो इसके उत्तर में लिखेंगे कि विद्यार्थी जो कि पजामा, कमीज और चप्पल पहने था, पजामा पैताने से फटा हुआ था, कमीज अच्छी थी। इससे विद्यार्थी के बारे में पता चलता है कि वह असहाय है और वह पंडित जी से शिक्षा ग्रहण करने आया है। दूसरा प्रश्न है, काशी विश्वविद्यालय का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो इसमें लिखेंगे हम लोग बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। बनारस इसी को बोला जाता है काशी विश्वविद्यालय को ही। इसका एक और नाम बी एच यू है ना, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय काशी विश्वविद्यालय का ही नाम है। तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित एक केंद्रीय विश्वविद्यालय है। इस विश्वविद्यालय की स्थापना मदन मोहन मालवीय ने की थी। इस विश्वविद्यालय को काशी विश्वविद्यालय के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है। तीसरा प्रश्न कहता है, लेखक ने बनारस के आसपास के ग्रामीण औरतों का चित्रण किस प्रकार किया है, वहाँ के परिवेश और आपके परिवेश में क्या अंतर है। तो लिखेंगे कि बनारस के आसपास के ग्रामीण औरतें लाल कत्थई रंग की साड़ियाँ पहनती है। वे घास काटती, सर पर घास का गट्ठर रखे सड़क के किनारे काम करती हुई अक्सर दिखाई दिखलाई पड़ती। ग्रामीण औरतें साथ साथ चलती है तो वह गाती हुई हंसी मजाक करते हुए जाती है। अब आपको इस प्रश्न का उत्तर स्वयं से लिखना है कि वहाँ के परिवेश, वहाँ का परिवेश तो मैंने लिखा दिया है, और आपको आपका परिवेश में क्या अंतर है ये आपको लिखना है। ठीक है। और यदि आप नहीं लिख सकोगे तो कमेंट कर देना बच्चा, मैं इसका भी उत्तर लिखवा दूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तीसरा प्रश्न हो गया। चौथा प्रश्न करते हैं, लेखक फर्श पर ही क्यों बैठ गया। तो लिखेंगे कि लेखक कुछ सम्मान भावना, कुछ संभ्रम के कारण बरामदे में बने सीमेंट के आसनों पर नहीं बैठा, वह फर्श पर बैठ गया और फर्श साफ सुथरा था। ठीक है। और दूसरा कारण यह भी हो सकता है कि वह पंडित जी से शिक्षा ग्रहण करने गया था, ठीक है, वह एक विद्यार्थी बन के गया था, तो वह अपने आचरण, अपने संस्कारों को दिखला दिखा रहा था कि कितने अच्छे उसमें संस्कार हैं। और वास्तव में जो विद्यार्थी ग्रहण करना चाहता है उसे शिक्षा, जो शिक्षित शिक्षक होते हैं उनसे हमेशा क्या बोलते हैं उसको कि गुरु का दर्जा भगवान से भी ऊंचा होता है, तो हमें गुरु को एक दर्, भगवान से भी ऊंचा दर्जा देना चाहिए। तो वही काम लेखक ने यहाँ पे किया है। पांचवा प्रश्न है, लेखक कानपुर से शर्म के मारे क्यों भाग आया था? तो लिखेंगे इसमें लेखक बी ए में लगभग साठ प्रतिशत अंक लाया था। लगभग का अर्थ है साठ प्रतिशत, यानी वह तीन पर, तीन अंकों के कारण साठ प्रतिशत नहीं लाया, फर्स्ट क्लास नहीं ला पाया था। वह हाई स्कूल में फर्स्ट क्लास था। V S S D college के कॉलेज कानपुर के अध्यापक लेखक से आशा करते थे कि वह यूनिवर्सिटी में टॉप करेगा, परंतु उसकी प्रथम श्रेणी भी नहीं आई थी, इसलिए वह श्रम के मारे कानपुर से भाग आया था। ठीक है, छठा प्रश्न, सप्रसंग व्याख्या कीजिए। जब तुम मेरे शिष्य हो गए हो तो गुरु शिष्य से बढ़कर आत्मीय संबंध और कौन होता है? विद्यार्थी को मधुकृति मधुकरी वृत्ति का होना चाहिए, जहाँ से भी हो ज्ञान ग्रहण करना चाहिए। तो इसके उत्तर में हम लोग लिखेंगे, प्रस्तुत पंक्ति कक्षा आठवीं की हिंदी पाठ्य पुस्तक भाषा मंजरी के गुरु पाठ शिष्य गुरु शिष्य पाठ से ली गई है, जिसके लेखक विश्वनाथ त्रिपाठी हैं। लेखक जब पंडित द्विवेदी से पूछते हैं कि क्या तुम्हें कोई आर्थिक कष्ट है, तो वह कहता है कि मैं उसका प्रबंध कर लूँगा, बस आपकी कृपा चाहिए। इस पर महावीर प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि जब तुम मेरे शिष्य हो गए हो तो गुरु और शिष्य से बड़ा आत्मीय संबंध और कौन होता है। शिष्य को एक मधुमक्खी के भांति होना चाहिए। जिस प्रकार मधुमक्खी को जहाँ से भी फूल मिल जाते हैं वह वहाँ से उसके रस को ग्रहण कर लेता है, ठीक उसी प्रकार किसी विद्यार्थी को जहाँ से भी अच्छी बातें, अच्छे ज्ञान सीखने को मिले उसे ग्रहण कर लेना चाहिए। तो धन्यवाद बच्चों, आप सभी को आप सभी को प्रश्न समझ में आए होंगे तो thank you ज़रूर लिखिएगा, और किसी प्रकार का डाउट हो तो डाउट भी लिखिएगा। वीडियो पर नए हो तो भारतवर्ष classes को subscribe जरूर करना और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। Thank you बच्चों। नेक्स्ट में हम लोग करेंगे अध्याय सोलह के प्रश्न उत्तर। धन्यवाद।